जय हिंद प्यारे बच्चों, Force Academy में आपका स्वागत है। हम लोग इंग्लिश के लिए वोकेबुलरी बिल्डअप कर रहे हैं और अभी हम लोगों ने लास्ट के सिक्स सेवन लेक्चर्स में वन वर्ड्स का प्रैक्टिस किया है। आज से हम लोग सिनोनिम्स की प्रैक्टिस कर रहे हैं और जैसा कि आप लोगों को पता है कि CDS और NDA दोनों में और Airforce तीनों में सिनोनिम्स का यानी कि वोकेबुलरी का बहुत बड़ा रोल है। CDS के अंदर ten ten words, ten synonyms, ten antonyms, NDA में भी टेन सिनोनिम्स, टेन एंटोनिम्स और Airforce में भी ज़रूरत के हिसाब से सारी चीज़ें आती रहती है। और सिनोनिम्स का या वोकेबुलरी का जितना गहराई से प्रैक्टिस किया जाए उतना ही अच्छा होता है, उतना ही बेनिफिट स्टूडेंट्स को मिलता है। तो हम लोग बिना डिले किए स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट वर्ड है आज का, हमारा आज का फर्स्ट वर्ड है बच्चों टेनेट, T E N E T। अब बच्चों कई बार क्या होता है, जल्दबाजी में हम लोग इस टेनेट को ना टेनेंट पढ़ जाते हैं और टेनेंट का मतलब होता है किराएदार। तो यहाँ वो कह रहा है कि साहब टेनेट मतलब क्या होता है, तो टेनेट का एक मीनिंग होता है बच्चों, टेनेट का मीनिंग होता है बिलीफ या मान्यताएं, है ना, जिसको आपने डॉक्ट्रिन भी कहा होगा। तो टेनेट का मीनिंग होता है बच्चों मान्यताएं या फिर बिलीफ। तो सही आंसर क्या हो जाएगा अगर इसका मीनिंग मान्यता या फिर बिलीफ है तो? आलोक कह रहा है कि सर ए आंसर हो जाएगा। तो सही आंसर है बच्चों की टेनेट का मीनिंग होता है बिलीफ। तो टेनेट मीन्स अगर बिलीफ है, इसको हम डॉक्ट्रिन भी कह सकते हैं, इसको हम प्रिंसिपल भी कह सकते हैं। तो अगर टेनेट का मीनिंग डॉक्ट्रिन, प्रिंसिपल, बिलीफ ये सब है तो यहाँ पर सही आंसर क्या है, बिलीफ हो जाएगा। क्यों? क्योंकि पर्सपेक्टिव का मीनिंग होता है बच्चों नजरिया, कि ग्लोबल पर्सपेक्टिव है कि हमारा पड़ोसी देश वो आतंकवादी पैदा करता है, है ना, ये पर्सपेक्टिव है। ये व्यू मतलब एक दृश्य होता है, वो प्रोविजन यानी कि कुछ <coughs> निर्धारण जो होता है उसको हम कहते हैं। तो यहाँ पर टेनेट का जो क्लियर कट मीनिंग निकल करके आ रहा है वो बिलीफ आ रहा है। टेनेट मीन्स क्या हो गया बच्चों, टेनेट मीन्स हो गया बिलीफ। और सेकंड वर्ड देखिए बच्चों, पेक्यूलियर। कई सारे ऐसे वर्ड्स होते हैं बच्चों, जब हम पढ़ते हैं, सुनते हैं, देखते हैं तो हमको उनका मीनिंग आता है, एग्जाम में जाकर के भूल जाते हैं। यहाँ वर्ड आया है पेक्यूलियर। पेक्यूलियर का मीनिंग होता है बच्चों अजीब। पेक्यूलियर मीन्स क्या, अजीब। अब मैं इंग्लिश बोलूंगा तो आपको शायद, आपको शायद हिंट मिल जाए। पेक्यूलियर का मीनिंग होता है अजीब। जैसे कि कई बार जो है कोई व्यक्ति इस तरह की हरकतें करता है जो हमने पहले उसके व्यवहार में, उसके बिहेवियर में देखा नहीं है। तो अब जो उसकी एक्टिविटीज है हम उसको कह रहे हैं कि उसकी एक्टिविटीज जो है पेक्यूलियर है। तो पेक्यूलियर है यानी कि अजीब है। उस अजीब के लिए क्या हो जाएगा, बच्चे कह रहे हैं सर स्पेशल हो जाएगा। नहीं, स्पेशल नहीं होगा, अजीब उसकी एक्टिविटीज है, अजीब उसकी एक्टिविटीज है, तो स्पेशल मतलब तो विशेष हो जाएगा बच्चों। यहाँ हो जाएगा स्ट्रेंज। क्या हो जाएगा बच्चों, स्ट्रेंज। क्योंकि स्ट्रेंज का मीनिंग आपको सबको पता है, स्ट्रेंज मतलब होता है पराया या अजीबो गरीब, ठीक है। ये ऑर्डिनरी मीन्स सामान्य और रेयर मीन्स दुर्लभ, रेयर मीन्स दुर्लभ है ना, बड़ी मुश्किल से मिलता है, इसको रेयर कहते हो। ऑर्डिनरी स्टूडेंट्स है ना, सामान्य स्टूडेंट्स है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा, सही आंसर है बच्चों स्ट्रेंज।
सही आंसर क्या आएगा? रिधिमा कह रही है सर स्ट्रेंज आंसर होगा। ठीक है बच्चों, वेरी गुड। चलिए नंबर थर्ड है, और ये एफ्लुएंट बच्चों कल परसों ही एफकेट के एग्जाम में आया है। आज का लेक्चर अगर आप पूरा सुनेंगे बच्चों, हम 50 वर्ड्स को डिस्कस करने वाले हैं। और मैंने ऐसा नहीं कि छांट करके ढूंढ करके अलग अलग वर्ड्स ला करके डाले, मैंने कहीं सर इन वर्ड्स को एक साथ उठा लिया है। और ये 50 वर्ड्स जो हम डिस्कस कर रहे हैं इनमें से कम से कम 3 वर्ड्स ऐसे हैं जो कल और परसों एफकेट के एग्जाम में आए हैं। ये एफ्लुएंट भी आया था। अभी एफ्लुएंट का मतलब होता है बच्चों पैसे वाला, रिच। आप इसको रिच कह सकते हैं। जरा ढूंढिए आंसर कहाँ है, पैसे वाला रिच क्या होगा एफ्लुएंट के लिए? बताइए बच्चों जल्दी से, एफ्लुएंट के लिए क्या सही आंसर होगा, है ना? तो पैसे वाला है, रिच है। आप इसको फ्लोरिश मतलब फलना फूलना होता है बेटा, फ्लोरिश मीन्स फलना फूलना होता है, फ्लोरिश मीन्स फलना फूलना होता है। ये अफ्लुएंट मतलब पैसे वाला, पैसे वाले को हम जनरली कहते हैं बच्चों वेल्दी, पैसे वाले को हम जनरली क्या कहते हैं बच्चों वेल्दी। और यस यस, और वेल्दी के लिए आ जाएगा, है ना, हम पैसे वाले को क्या कहते हैं बच्चों वेल्दी, वो वेल्दी के लिए सही आंसर आ जाएगा प्रॉस्पेरस, है ना, कि प्रॉस्पेरस मीन्स क्या होता है संपन्न, प्रॉस्पेरस मीन्स क्या होता है संपन्न, ठीक है। तो प्रॉस्पेरस यहां पर करेक्ट आंसर है। अफ्लुएंट यानी कि पैसे वाला, पैसे वाले के लिए रिच, रिच के लिए वेल्दी और वेल्दी के लिए प्रॉस्पेरस। ये फ्लोरिश मतलब फलना फूलना, ब्लोसम मीन्स भी फलना फूलना, ठीक है। आज ही नेक्स्ट वर्ड पर, नेक्स्ट वर्ड हमारा है बच्चों पेरिल। पेरिल मतलब होता है खतरा। In the peril of corona we appeared in the examination, हम कोरोना के खतरे के बावजूद परीक्षा में बैठे। तो पेरिल मीन्स होता है खतरा, पेरिल मीन्स होता है खतरा, पेरिल मीन्स होता है खतरा, पेरिल मीन्स होता है खतरा। क्या सही आंसर है बच्चों? अभी एंगर सबको पता है, एंगर मतलब गुस्सा, इनसिक्योरिटी मतलब असुरक्षा, रफनेस मतलब उसका खुरदुरापन, और पेरिस मतलब होता है खतरा। इसको आप सीरियस डेंजर भी कह सकते हैं। तो ऑलरेडी जब पेरिल आपको सीरियस मिला, डेंजर मिला, खतरा मिला, तो आपने सही आंसर दे दिया कि करेक्ट आंसर जो है वो 1 होगा। तो फोर्थ का करेक्ट आंसर क्या है बच्चों? चलो नया वर्ड आया बच्चों August, A U G U S T. August का मतलब होता है बच्चों रेस्पेक्टेड। अगस्त मीन्स होता है रेस्पेक्टेड। बताओ रेस्पेक्टेड के लिए क्या होगा? रेडिकुलस होगा क्या? रेडिकुलस मीन्स तो क्या होता है? हास्यास्पद, जिस पर हंसे, है ना। बताइए क्या होगा? पेटी होगा, कॉमन होगा? अगस्त के लिए क्या सही होगा? अगस्त के लिए क्या सही होगा? अगस्त के लिए सही आंसर क्या होगा? तो अगस्त के लिए सही आंसर जो होगा अगस्त के लिए सही आंसर जो होगा बताइए बच्चों जल्दी से। यस, तो सी आंसर दे रहे हैं बच्चे, सी आंसर दे रहे हैं बच्चे, सी आंसर करेक्ट भी है कि सर अगस्त के लिए रेस्पेक्टेड और रेस्पेक्टेड के लिए कॉमन तो हो नहीं सकता, रेडिकुलस नहीं हो सकता, यहाँ होगा डिग्निफाइड, है ना। डिग्निटरीज आपने सुना होगा एक वर्ड, तो उस डिग्निटरीज से बना है बच्चों डिग्निफाइड, डिग्निटरीज से ही बना है डिग्निफाइड। ठीक है बच्चों, चलिए आगे चलते हैं। Question number 6, persist. Persist का मतलब होता है एक तरह से वहां रुकना या निवास करना। परसिस्ट का मीनिंग होता है रुकना या फिर निवास करना। परसिस्ट के लिए सही आंसर दीजिए, परसिस्ट के लिए सही आंसर दीजिए बच्चों, परसिस्ट के लिए सही आंसर दीजिए। आंसर तो बताओ सर। यस, रेसिस्ट करना, लीव करना, क्विट करना, इंसिस्ट करना। बड़े शानदार आंसर हैं बच्चों, बड़े शानदार जवाब यहाँ पर आ रहे हैं, आप देखो जरा। और ये, ये जो आपका वोकेबुलरी है ये आपके लिए बड़ी जान है, बड़ा शानदार चीज है ये। यस, तो यहाँ पर आ जाएगा इंसिस्ट करना। क्या आ जाएगा? इंसिस्ट करना, क्योंकि रेसिस्ट का मीनिंग तो है बच्चों विरोध करना, लीव मीन्स छोड़ देना, क्विट मीन्स भी छोड़ देना। यहाँ पर सही आंसर क्या है? परसिस्ट मीन्स इंसिस्ट, कि वहां पर वो परसिस्ट करते हैं, वहां पर वो इंसिस्ट करते हैं। ठीक है, ठीक है बच्चों, तो करेक्ट आंसर क्या है? इंसिस्ट करना। छह क्वेश्चन हमारे हो गए हैं। आप लोग इन वीडियो लेक्चर्स को क्या करिए बच्चों, एक बार जब आप सुन लेते हैं उसके बाद जब आपका फ्री टाइम मिले विद इन 24 आवर्स, उन 24 आवर्स के अंदर एक बार और थोड़ा सा स्पीड बढ़ा करके और एक बार और सुन लें तो ये वर्ड्स हमारे माइंड में सेट रहेंगे। देखिए, कोई भी बच्चा है, कितना भी इंटेलिजेंट है, आपके टीचर ही क्यों ना हो, जब भी पढ़ाते हैं तो पढ़कर पढ़ाते हैं, प्रिपरेशन करके पढ़ाते हैं। विदाउट प्रिपरेशन पढ़ाना बड़ा मुश्किल होता है। तो सेम कंडीशन स्टूडेंट्स की होती है कि हम चीजों को पढ़ते हैं पर भूल जाते हैं, तो रिविजन इज वेरी इंपॉर्टेंट, है ना। ऐसा कहा जाता है कि अगर घोड़ा है, अगर घोड़ा है, वो घोड़ा दौड़ते जा रहा है, अगर उसको रोका नहीं गया तो अड़ जाएगा, कहीं ना कहीं जाके उसका रास्ता खत्म हो जाएगा। हम मालवा के लोग, इंदौर वाले सब लोग जानते हैं दाल बाटी। अगर बाटी है बच्चों, वो बाटी को अगर हम अपने ओवन पर रखा रहने देंगे, उसको पलटेंगे नहीं तो एक तरफ से जल जाएगी और दूसरी तरफ शायद पके ही ना, है ना। तो एक कहावत कही गई है, घोड़ा अड़ा क्यों, बाटी जली क्यों, है ना, ज्ञान भूला क्यों। तो ज्ञान इसलिए भूल जाते हैं लोग कि ज्ञान इसलिए भूल जाते हैं उसको पलटा नहीं। मैंने देखा कई सारे बच्चे बहुत अच्छे होनहार बच्चे हैं, बहुत मेरिटोरियस बच्चे हैं, बहुत अच्छा पढ़ते हैं, पर वो बच्चे गलतियां करके आ जाते हैं। गलतियां इसलिए करके आ जाते हैं कि रिवीजन उन्होंने ठीक से नहीं किया। और ये 1 मंथ का जो ड्यूरेशन है हमारा, चाहे Airforce के एग्जाम हो या CDS के एग्जाम, इस 1 मंथ में हमको, इस 1 मंथ में हमको रिवीजन दमदार कर लेना है। चलो ये कह रहे हैं इवेंचुअली। इवेंचुअली का मतलब होता है at the end of an event. Eventually का मीनिंग है बच्चों at the end of an event. सारे बच्चों को मेरा जय हिंद। आगे बढ़ते हैं। इवेंचुअली मतलब होता है बच्चों at the end of an event. बताओ इवेंचुअली का मीनिंग है at the end of an event, किसी भी इवेंट के एंड में, है ना। इवेंचुअली यानी कि आखिरकार आप कह सकते हैं। तो ये प्रीवियसली मतलब पहले, ब्रीफली मतलब शॉर्टली, सक्सेसफुली, सक्सेसफुली तो आपको सबको याद है। तो यहाँ पर इवेंचुअली का मीनिंग क्या हो जाएगा बच्चों? फाइनली। इवेंचुअली का मीनिंग क्या हो जाएगा? फाइनली। ठीक है, गुड। अच्छे एफर्ट्स आप लोग लगा रहे हैं और बस एफर्ट से ही काम चलेगा। अब अगला वर्ड है आपका इम्पिकेबल। बच्चों इम्पिकेबल है, थोड़ा सा मैंने ये इम्पिकेबल है बच्चों, क्या है? इम्पिकेबल। हम लोगों ने पहले पढ़ा था बच्चों, आपने एक वर्ड पढ़ा था इनफालिबल, है ना। तो इनफालिबल ही इम्पिकेबल है। इम्पिकेबल मतलब जो मिस्टेक ना करे। इम्पिकेबल का मतलब होता है जो गलती ना करे, आप उसको परफेक्ट भी कह सकते हैं। आप उसको क्या कह सकते हैं? परफेक्ट भी कह सकते हैं। इम्पिकेबल के लिए आप परफेक्ट भी कह सकते हैं। तो बताइए जरा, एफ केट में आया था क्या? वाह, मैं कह रहा हूं कि जिन बच्चों ने अपनी क्लास अटेंड कर ली, अपन कोई बहुत महान टीचर तो नहीं है, पर ऐसा कह सकते हैं कि थोड़ा पढ़ोगे ना तो मजे आएंगे और वहां जाओगे तो बनेगा। रिमार्केबल आएगा क्या? रिमार्केबल मतलब तो याद रखने लायक है। अनबिलीवेबल जिस पर विश्वास ना किया जा सके। डिसप्लीजिंग यानी कि नाखुश करने वाला। तो इम्पिकेबल का मतलब परफेक्ट है, परफेक्ट के लिए आप लोगों ने दे दिया है फ्लॉलेस। अच्छा, ऑप्शन में ही फ्लॉलेस था क्या? ऑप्शन में फ्लॉलेस था क्या? फ्लॉलेस, जो गलती ना करें, जो गलती ना करें उसको हम क्या कहते हैं? इम्पिकेबल कहते हैं। चलो अगला है बच्चों लेटेंट। लेटेंट है ना, अब ये कुछ करंट सिचुएशन से, करंट सिनेरियो से अगर लेकर के हम जोड़ें तो ये लेटेंट है ना, ये कोरोना वायरस के केस में बड़ा फिक्स है कि कोरोना का वायरस सेवन डेज तक लेटेंट रहता है। अब चलो जल्दी से बताओ ऑप्शन फटाफट। हाँ हाँ यस, तो आंसर भी आ गए बच्चों के। समझदार बच्चे जो है देर नहीं करते हैं कि साहब ठीक है, ये हिडन रहता है, हिडन रहता है। लेटेंट मतलब हिडन, लेटेंट मीन्स क्या? हिडन। एक्सपोज करना मतलब सामने लाना, ऑब्स्ट्रक्ट यानी कि एक तरह से इंटरप्शन डालना, बाधा डालना, कंफ्यूज करना तो आपको सबको पता है, इसका मीनिंग बताने की जरूरत नहीं है। चलो अगला वर्ड है बच्चों dwindle, D W I N D L E, dwindle. अगला वर्ड है dwindle, D W I N D L E, dwindle. Dwindle का मीनिंग क्या होता है? ड्विंडल का मतलब होता है, है ना, to less in amount or number. Word जो मैंने पढ़ाए वही थे और बाकी रूल्स वूल्स नहीं थे क्या मैंने पढ़ा जॉनसिन? ठीक है, ड्विंडल मीन्स टू लेस, कम करना। ड्विंडल मीन्स कम करना। आंसर दो जल्दी से। ड्विंडल मीन्स कम करना। बोले सर कम करना तो ठीक है, बाकी सब तो वही है। फ्लोरिश मतलब बढ़ाना, ग्रो मतलब बढ़ाना, इंक्रीज मतलब बढ़ाना, डिक्रीज मतलब घटाना। तो ड्विंडल मीन्स घटाना। ड्विंडल मीन्स क्या? घटाना। ड्विंडल मीन्स क्या? घटाना। ड्विंडल मीन्स क्या? घटाना। नोट्स बना लेना रहे इनके। ड्विंडल मीन्स घटाना, ठीक है। चलिए आगे, अगला वर्ड देखो, अगला वर्ड देखो, अगला वर्ड है बच्चों एमेलियोरेट। एमेलियोरेट करना कि बच्चा कोचिंग जाने से कुछ नहीं होता, कोचिंग जाने से बच्चा थोड़ा सा एमेलियोरेट हो जाता है। कोचिंग जाने से बच्चा क्या हो जाता है, एमेलियोरेट हो जाता है। ठीक है, बच्चा कोचिंग जाने से एमेलियोरेट हो जाता है। बताओ एपीज हो जाता है, एपीज होना मतलब शांत हो जाता है। ह्यूमिलिएट हो जाता है, ह्यूमिलिएट मतलब उसका, उसका मान सम्मान खराब हो जाना, ह्यूमिलिएट करना किसी को, किसी का निरादर करना, डिसरेस्पेक्ट करना। मेक एक्सक्यूज, बहाने बनाने लगता है। बताओ क्या होता है बच्चा एमेलियोरेट, कोचिंग जाके बच्चा एमेलियोरेट होता है। एमेलियोरेट मीन्स क्या? यस, कि कोचिंग जाने के, कोचिंग जाने से बच्चा क्या हो जाता है, इंप्रूव हो जाता है, एमेलियोरेट हो जाता है। पर इंप्रूव और एमेलियोरेट वही होता है जो दिमाग लगाता है, मेहनत करता है। आगे बढ़ते हैं, ओसीफाई कह रहा है, ओसीफाई, ओसीफाई के लिए मीनिंग इसने दिया है। ओसीफाई का मतलब होता है हड्डी जैसा मजबूत। चलो ऑप्शन आपके सामने है, ओसीफाई मीन्स हड्डी जैसा मजबूत, ओसीफाई मीन्स हड्डी जैसा मजबूत। आंसर दीजिए बेटा, ओसीफाई मीन्स हड्डी जैसा मजबूत, आंसर दीजिए। Like a stone, turn into plasma, turn into iron, make or become like a bone. Answer yes, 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 correct answer आपका है make or become like a bone, है ना। उसको बोन के जैसा बना देना, उसको हड्डी के जैसा बना देना, उसको ओसीफाई कर देना। क्या कर देना उसको? ओसीफाई कर देना। चलिए आगे, स्पूरियस। स्पूरियस का मतलब होता है, मैं आपको एग्जांपल देता हूं बच्चों। स्पूरियस मीन्स होता है कि many spurious drugs are available in the market. Spurious में हिंदी बोलूं फर्जी। चलो आप आंसर दीजिए जरा, ठीक है, जल्दी से आंसर दीजिए। स्पूरियस का क्या होगा बेटा? Spurious drugs are available in the market, spurious drugs are sold in की, है ना, spurious drugs are being sold in the market, spurious drugs are being sold in the market, yes. So spurious के लिए बच्चों का आंसर है। ये फिक्शनल तो नहीं होगा, फिक्शन मतलब तो ट्रू भी नहीं होगा, पर्टिकुलर भी नहीं होगा। फर्जी के लिए क्या आएगा? फेक आएगा। फर्जी के लिए क्या आएगा? फेक आएगा। वाह, गुड आंसर्स, सही आंसर दे रहे हैं बच्चे। यहाँ पर स्पूरियस के लिए क्या आएगा? फेक आएगा। चलो बिसीच, अगला वर्ड है बच्चों बिसीच। बिसीच के लिए ऑप्शन उसने दिए हैं क्रेव, प्रेज, ब्लेस और बेग। तो बिसीच का मतलब होता है एक तरह से टू आस्क समथिंग। चलो to ask something, beseech means to ask something, beseech means to ask something, beseech means to ask something. जल्दी से आंसर कीजिए बेटा।
Beseech means to ask something. चलो यहाँ पर प्रेज है, तारीफ करना, ब्लेस है ना, ब्लेस, ब्लेस मतलब आशीर्वाद देना है। क्रेव है, क्रेव का मतलब होता है लालसा, इच्छा, अपनी लालसा होती है ना कि काश मैं लेफ्टिनेंट बन जाऊं, तो ऐसे घर बैठे तो लेफ्टिनेंट बनेंगे नहीं, मेहनत करे बिना, है ना। क्रेव करने से मतलब नहीं, हार्डवर्क कीजिए। क्रेव मतलब होता है लालसा, लालसा के लिए एक हिंदी वर्ड आता है बच्चों सॉलिसिट, इंग्लिश वर्ड आता है solicit, S O L I C I T, solicit means लालसा, है ना। तो यहाँ पर बिसीच के लिए मांगना और मांगने के लिए आएगा बेग। बिसीच मीन्स मांगना, टू आस्क समथिंग, और उसके लिए आएगा बेग। करेक्ट आंसर क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों? करेक्ट आंसर आएगा बेग। चलो ये स्नूज करते हो तुम लोग अलार्म को, और बहुत बार एग्जाम में आया हुआ भी है। आप सुबह उठते समय अलार्म को आपका बड़ा आदत डला हुआ है, आप अलार्म को क्या कर देते हो, स्नूज कर देते हो। बताओ स्नूज का मतलब क्या, स्नूज का मीनिंग क्या, स्नूज का मीनिंग क्या कि भाई थोड़ी देर स्नूज कर दिया, थोड़ी देर तू मेरे को, थोड़ी देर मेरे को क्या रिलैक्स करने दे। नहीं, फोर्थ ऑप्शन कौन दे रहा है, वैष्णवी? ना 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 ना। स्नूज कब करा, सो रहे थे तब स्नूज किया। स्नूज मतलब होता है स्लीप, है ना। ये ड्रीम तो किया नहीं, अलार्म का ड्रीम से कोई रिलेशन नहीं है। ये स्नोर मतलब खर्राटे मारना, है ना, रिलैक्स मतलब थोड़ा सा आराम कर लेना। तो यहाँ स्नूज का मीनिंग है बच्चों स्लीप, स्नूज का मीनिंग है स्लीप, स्नूज, हाँ शॉर्ट स्लीप इसको आप कह सकते हैं। हाँ जितेंद्र शाबाश, छिंदवाड़ा से आंसर आ रहा है ए शॉर्ट स्लीप। चलो ह्यूमिलिएशन, अभी मैंने आपको बताया कि हमको किसी का ह्यूमिलिएशन नहीं करना चाहिए, किसी का ह्यूमिलिएशन नहीं करना चाहिए मतलब उसका एक तरह से अपमान नहीं करना चाहिए। तो बताओ एलिमिनेशन मतलब तो निकाल देना, डिसऑनर समझो जरा, इरिटेशन मतलब चिड़चिड़ा, डैमेज मतलब डैमेज कर देना किसी चीज को। तो humiliation means what, humiliation means क्या, ह्यूमिलिएशन मीन्स क्या? यस कि सर ह्यूमिलिएशन मीन्स होता है डिसऑनर, ह्यूमिलिएशन मीन्स होता है डिसऑनर, किसी का हमने डिसरेस्पेक्ट किया तो डिसरेस्पेक्ट यानी कि ह्यूमिलिएशन। ये ऐसे वर्ड्स हैं बच्चों, कॉमनली आस्क्ड वर्ड्स हैं जो बार बार अलग अलग एग्जाम्स के अंदर पूछे गए हैं। अगर हम लोग ठीक से पढ़ेंगे तो देखिए एक वर्ड का मीनिंग यहाँ आ रहा है, चार दूसरे वर्ड्स का मीनिंग यहाँ आ रहा है। एक वर्ड को डिस्कस करने पे पांच वर्ड्स के मीनिंग याद हो रहे हैं और ऑलरेडी बहुत सारे आपको याद है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इमिट, कि लाइट इमिट करता है साहब, लाइट इमिट करता है। तो इमिट करना मतलब एक तरह से इमिट करना, फैलाना, डिस्पर्स कर देना, स्प्रेड कर देना। अब बताओ क्या होगा, वोमिट तो नहीं होगा, उल्टी करना, डिसअपियर मतलब गायब हो जाना, अपियर मतलब सामने आना, तो ये तीनों ऑप्शन तो गलत हो गए। बच्चा क्या इमिट मतलब डिस्चार्ज है ना, कि जो हमारे बल्ब है या हमारी ट्यूबलाइट्स है वो क्या करती है, लाइट को इमिट करती है, इमिट करती है यानी कि डिस्चार्ज करती है, रिलीज करती है, ठीक है। लाइट को डिस्चार्ज करते हैं, इमिट करते हैं। गुड, शाबाश बच्चों। अगला है बच्चों गुलीबिलिटी। अब मैंने कल जब वन वर्ड आपको पढ़ा रहा था ना, तो उस समय भाई तो मैंने आपको बताया था कि गुलीबिलिटी का मतलब क्या होता है, गुलीबल मतलब क्या होता है, a person who can who can be cheated easily, ऐसा व्यक्ति जिसको आसानी से धोखा दिया जा सके उसको हम गुलीबल कहते हैं, और उसका ये जो कैरेक्टर है उसको गुलीबिलिटी कहते हैं। तो बताइए गुलीबिलिटी का सही आंसर क्या होगा?
जिसको आसानी से धोखा दिया जा सके, जिसको आसानी से धोखा दिया जा सके, उस व्यक्ति को गुलीबल कहते हैं। और उस बेचारे के इस गुण को, जो उसकी सादगी है, उसको गुलीबिलिटी कहा जाता है। बताइए क्या होगा? हाँ भोला तो होगा, पर भोला का मतलब क्या? सिंप्लिसिटी। भोला के लिए क्या आ जाएगा बच्चों? यहां पर सही आंसर आ जाएगा सिंप्लिसिटी। ठीक है कि सर ये ग्रेविटी मतलब क्या होता है? तो ग्रेविटी का मीनिंग तो आपको सबको पता है। ग्रेविटी मतलब क्या होता है बच्चों, है ना, किसी भी चीज का ग्रेविटी होता है मतलब उसकी थिकनेस होती है ग्रेविटी। ठीक है, ये एविडिटी मतलब क्या होता है? एविडिटी का मीनिंग होता है बच्चों क्यूरियोसिटी, उत्सुकता। कि साहब एग्जाम दे के आ गए, अब हमको तो रिजल्ट की एविडिटी है। रिजल्ट की क्या है? एविडिटी है। रिजल्ट की हमको उत्सुकता है, रिजल्ट कब आएगा वो हमको देखना है। अगला है बच्चों श्रेडनेस। श्रेडनेस मतलब ये आपने क्रो देखा है ना, कौवा, कौवे के अंदर क्या होती है? आर्टफुलनेस होती है, क्राफ्टी होता है वो। क्राफ्टी होता है मतलब बनावटी होता है। तो ये श्रेडफुलनेस को बनावटीपन कहते हैं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर जो है वो गुलिबिलिटी के लिए क्या आएगा? सिंप्लिसिटी आएगा। गुलिबिलिटी के लिए सही आंसर क्या आएगा बच्चों? सिंप्लिसिटी आएगा। ठीक है, ये सारे ऑप्शंस के आंसर बताने में तुम लोग बोर तो नहीं हो रहे हो? नहीं हो रहे होंगे वैसे तो, है ना। चलो अगला बच्चों टायरेड। टायरेड के लिए उसने ऑप्शन दिए ट्रेड, प्रेज, अप्लाउज और rent, R N T rent. Tirade के लिए उसने ऑप्शंस दिए हैं आपको, टायरेड के लिए उसने ऑप्शंस दिए हैं आपको। हम्म, टायरेंट के लिए मैं आपको बता देता हूं, ए लॉन्ग स्पीच है ना, दैट कंटेन क्रिटिसिज्म। टायरेड का मतलब है एक लंबा भाषण जिसके अंदर किसी की आलोचना छुपी हुई है, एक लंबा भाषण जिसके अंदर किसी की आलोचना छुपी हुई है। अब जब मैंने हिंदी आपको बता दिया ना, तो तुमको ये ट्रेड मतलब व्यापार है, प्रेज मतलब प्रशंसा है, अप्लाउज मतलब तारीफ करना है, तो ये सब तो होंगे नहीं। अगर रेंट ही लगा दो भाई, सही आंसर क्या हो जाएगा? रेंट। सही आंसर क्या हो जाएगा? रेंट। समझ में आया ना किस्सा? यस यस, थोड़ा ध्यान से चलो। अगला है बच्चों प्रोफिशिएंट। प्रोफिशिएंट का मतलब होता है, प्रोफिशिएंट आपको सबको होता है स्किल्ड। अब मैंने स्किल्ड तो बता दिया, ऑप्शन में देखते आता है कि नहीं आता है। प्रोफिशिएंट मीन्स होता है स्किल्ड, है ना, जो कलाकार है। तो प्रोफिशिएंट मीन्स मैंने बताया आपको स्किल्ड। अब अगर आपको स्किल्ड का सिनोनिम याद है तो आप ढूंढ लोगे, और स्किल्ड का अगर सिनोनिम नहीं भी याद है तो देखो प्यूपिल मतलब तो हो गया शिष्य, रिलायबल मीन्स हो गया भरोसेमंद, प्रोमिनेंट मतलब होता है विख्यात, बच गया कौन? एडेप्ट। और आपको तो याद ही मैंने पढ़ाया क्लास में, है ना, क्या पढ़ाया कि प्रोमिनेंट मीन्स क्या होता है? एडेप्ट, ADEPT। और ये ADEPT का मतलब होता है स्किल्ड, स्किल्ड मतलब जो कलाकार है, है ना। अब ये एडेप्ट से रिलेटेड और भी आता है बच्चों, ADAPT, और ए डी ओ पी टी, तो ये ओ पी टी एडॉप्ट, तो ये ओ मतलब गोद ले लेना, और ये A D A P T adapt, adapt means क्या होता है? अकॉर्डिंग टू एनवायरमेंट अपने आप को चेंज कर लेना, है ना। A D A P T, A D A P T का मतलब होता है एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग अपने आप को चेंज कर लेना। A D O P T का मतलब होता है किसी को गोद ले लेना, ओ और गो पहले भी बताया है। और यहाँ है A D E P T, तो A D E P T का मतलब होता है स्किल्ड या फिर कुशल, ठीक है। यस, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बच्चों। एडमोनिश, एडमोनिश के लिए उसने दिया है इरिटेट, चाइड, डिस्प्लीज, एनॉय। अब देखिए एडमोनिश का मतलब होता है to say someone that I am not agree with you, I am not agree with you and what you are doing is a foolish activity. थोड़ा सा तेज तर्रार भाषा में बोला कि जो तुम कुछ कर रहे हो ये सब मूर्खता है और मैं आपसे एग्री नहीं हूं, आपने जो ऐसा किया है वो आपने एडमोनिश किया है। एडमोनिश का मैं हिंदी बता रहा हूं आपको, नहीं बताता हूं, पहले तुम इंग्लिश बताओ, तुम इंग्लिश बताओ फिर मैं हिंदी बताता हूँ। वैष्णवी कह रही सर थर्ड। डिस्प्लीज मतलब तो नाखुश है, तो नाखुश तो आप हुए, पर आप जब नाखुश हुए तो आपने किसी को बोल दिया, ये ऐसा थोड़ा उसको सेट करो, सेट करो वर्ड को। आप नाखुश हुए, आप नाखुश हुए, आप डिस्प्लीज हुए, तो उसका रिएक्शन आपने जो दिया है वो क्या है? आप जब नाखुश हुए तो आपका जो रिएक्शन है वो क्या है? यस, तो आप जब नाखुश हुए तो आपने उसको चाइड कर दिया बच्चों। आप जब नाखुश हुए तो आपने उसको क्या कर दिया? चाइड कर दिया। चाइड करने का मतलब क्या होता है? डांट दिया। इरिटेट करा क्या उसको? नहीं करा। एनॉय मतलब नाराज, सबको याद है। चलो इंटरफेरेंस, इंटरफेरेंस मतलब एक तरह से बाधा डालना कि you should not interfere in my work, you should not interfere in my work. Interfere मतलब बाधा डालना, रुकावट डालना, है ना। चलो ऑप्शंस आपके सामने हैं, ऑप्शंस देखिए। ऑनर करना, इंटरफेयर और ऑनर तो होगा नहीं, तो ऑनर गलत हो गया। फियरफुल मतलब डरावना, डिफरेंस मतलब, डिफरेंस मीन्स क्या बच्चों, ये डी आई नहीं है, डी ई है, ये डी आई नहीं है बच्चों, क्या है? डी ई है। क्या है? डी ई है। तो इस डिफरेंस का मतलब क्या, अभी मैंने अगस्त बताया था ना आपको, A U G U S T, August का मीनिंग क्या होता है बताना जरा मेरे को, A U G U S T August का मीनिंग क्या है? हाँ, इसका सही आंसर, इंटरफेरेंस का सही आंसर तो ऑब्स्ट्रक्शन आ जाएगा, ठीक है। इंटरफेरेंस का सिनोनिम आ जाएगा ऑब्स्ट्रक्शन, इंटरफेरेंस का सिनोनिम आ जाएगा ऑब्स्ट्रक्शन। पर आप एक चीज और देखो, ये डिफरेंस का मीनिंग होता है अगस्त, अगस्त का मीनिंग क्या? यस, क्या लिखा बच्चे ने? डिग्निफाइड, हाँ रेस्पेक्टेड भी आप इसको कह सकते हैं। तो ये याद रख लेना, एग्जाम में आ सकता है। ये D E F E R E N C, ये डिफरेंस का मतलब होता है रेस्पेक्ट, अगस्त, याद रखना है ना, वो डिफरेंस है differ, D I double F E R. चलो quarry, Q U A double R Y, quarry, quarry का मतलब होता है शिकार, क्वेरी का मतलब होता है शिकार, हिंदी बता देता हूं आपको। क्वेरी मीन्स होता है बच्चों शिकार। बताइए शिकार का क्या होगा?
क्वेरी मीन्स होता है शिकार। अच्छा देखो, आजकल आईपीएल चल रहा है, क्या चल रहा है? आईपीएल चल रहा है, तो आईपीएल के चक्कर में पब्लिक पढ़ाई पे ध्यान नहीं दे रही है। ठीक है, तय आपको करना आईपीएल जरूरी है कि पढ़ाई जरूरी है, है ना? कि अगर पढ़ाई दम लगा के कर ली तो हो सकता है पेविलियन में बैठ के भी आईपीएल देख ले, और अगर तैयारी ढंग से नहीं की तो हो सकता है जिंदगी में आईपीएल देखने का टाइम ही ना मिले, किसी किसी कंपनी में या किसी दुकान पे या किसी काम में अपन जिंदगी भर घिसाते रहें। तो तय अपने को करना है कि जीवन में जीवन में जरूरी क्या है। समझ में आ रही है ना बात को, है ना? जरूरी आईपीएल है कि जरूरी पढ़ाई है? मैं तो कल सुना भाई कि लोगों ने अपना टाइम रिजर्व कर दिया है, साढ़े सात से साढ़े ग्यारह फिक्स है आईपीएल के लिए। बताओ, हद हो गई यार, खाने को दे रहे क्या? दो रुपये डोनेट नहीं किए उन्होंने कोरोना वेलफेयर फंड में। तुम लोगों ने देखा होगा पूरे देश में आलोचना हुई, कोई बीवी के बाल बना रहा था, है ना, कोई बीवी के कपड़े धो रहा था, कोई झाड़ू पोछा कर रहा था। बस समझ गए ना आप लोग, ज्यादा कहने की आवश्यकता नहीं है। समझ गए ना आप लोग, अपने को ज्यादा कहने की आवश्यकता नहीं, पर आप लोग समझो चीजों को कि चीजें कहाँ हैं, क्या जा रही है। यहाँ हिंदुस्तान में आदमी को अपने आप से मतलब है और किसी से मतलब नहीं। आप समझ लो जरा बात को, इतना ध्यान रखोगे ना आपका, आप आगे बढ़ जाओगे, आप हमेशा आगे बढ़ जाओगे अगर आपने इन चीजों का ध्यान रखा तो। चलो तो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, काम की बात करते हैं। पर क्वेरी का मतलब होता है शिकार, तो एक क्वेक मतलब तो एक तरह से भूकंप भी होता है बच्चों। ये डिनाउंस मतलब किसी को गद्दी से उतार देना होता है, क्वेस्ट मतलब लालसा होता है, है ना। तो आपने देखा कि यहाँ पर क्वेरी के लिए सही वर्ड जो आ जाएगा वो क्वेरी के लिए सही वर्ड आ जाएगा विक्टिम। विक्टिम मतलब क्या होता है बच्चों? शिकार, ठीक है ना। चलो अब इसमें आ, ये क्वेस्ट मतलब लालसा या फिर क्वेस्ट मतलब एक तरह से खोज भी हो सकता है किसी चीज का, इन सर्च ऑफ समथिंग। और ये क्वेक मतलब भूकंप भी होता है, इस क्वेक का मतलब कब कभी भी होता है shiver, S H I V R, shiver, shiver, ठीक है। चलो तो यहाँ पर क्वेरी, क्वेरी मतलब शिकार और शिकार मतलब क्या? विक्टिम। चलो अगला वर्ड है बच्चों एनिहिलेट। एनिहिलेट कि मुगल्स जो है अफगान तरफ से आए, मुगल कहाँ से आए? अफगानिस्तान, अफगानिस्तान तरफ से आए और उन्होंने जो है अपने हिंदुस्तान के कल्चर को क्या कर दिया? एनिहिलेट कर दिया। एनिहिलेट कर दिया मतलब अब आपको समझ में आ गया होगा। एनिहिलेट के लिए आंसर बताइए। हाँ, एनिहिलेट के लिए आंसर बताइए। देखो CDS वालों, ये Airforce वाले कुछ बच्चे हैं, ये पहले से ही आंसर तैयार करके ले आते हैं, मैंने ऑप्शन बताया नहीं, उसके पहले लिख दिया उन्होंने। एनिहिलेट मतलब उन्होंने क्या कर दिया? सॉल्व कर दिया, इनिशिएट कर दिया। इनिशिएट मतलब शुरुआत, सॉल्व मतलब समाधान, डिड्यूस मतलब, डिड्यूस मतलब रिजल्ट निकालना, डिड्यूस याद रख लेना, ये नया वर्ड है, D E D U C, deduce मतलब रिजल्ट निकालना, है ना। तो यहाँ पर सही वर्ड क्या है? डिस्ट्रॉय कर दिया साहब उन्होंने, एनिहिलेट कर दिया। हमारी, हमारी जो थी संस्कृति थी, हमारा जो कल्चर था, उस संस्कृति को, कल्चर को मुगल्स ने क्या कर दिया? डिस्ट्रॉय कर दिया। चलो कंजंक्चर, कंजंक्चर मतलब होता है एक तरह से मैं आपको बताऊं कि अनुमान लगाना। चलो हिंदी बोल दिया, कंजंक्चर मीन्स अनुमान लगाना। जल्दी से बताओ, कंजंक्चर मीन्स अनुमान लगाना, तुक्का लगाना, बोलो जल्दी से।
कंजंक्चर मीन्स अनुमान लगाना, तुक्का लगाना, जल्दी से बोलो बच्चों। ट्रुथ मतलब सत्य होता है, नॉलेज मतलब ज्ञान होता है, बायस मतलब होता है पार्शियल। बायस मतलब क्या होता है? पार्शियल, जो जो भेदभाव करता है, बायस्ड है। बचा क्या? Guess, G U E double S, G U E double S, guess, G U E double S, guess. चलो ये क्या है? वेरी सिमिलिट्यूड। वेरी सिमिलिट्यूड का मतलब होता है बच्चों, वेरी सिमिलिट्यूड का मतलब होता है कि कंफर्मनेस। कंफर्मनेस मतलब एक तरह से मैं कह दूं रियलिटी। चलो बताओ, वेरी सिमिलिट्यूड मतलब होता है रियलिटी। बताओ ग्रोटेस्क्यू होगा, फैंटास्टिक होगा, फेस्टिव होगा, ऑथेंटिसिटी होगा। वेरी सिमिलिट्यूड का सही आंसर दीजिए बच्चों जल्दी से। हम्म वेरी सिमिलिट्यूड मीन्स क्या? यस, ऑथेंटिसिटी आंसर आया है, ठीक है। फोर्थ आंसर आ रहा है। वेरी सिमिलिट्यूड का मीन, ए सूर्यांश आंसर गलत मत दे बेटा, फेस्टिव नहीं होगा, फेस्टिव मतलब तो उत्साहवर्धक, यहाँ ऑथेंटिसिटी आएगा, रियलिटी मतलब ऑथेंटिसिटी। रियलिटी मीन्स क्या बच्चों? रियलिटी का मतलब होता है ऑथेंटिसिटी। अब आप देखिए ग्रोटेस्क्यू मीन्स क्या होता है? बोले ग्रोटेस्क्यू मतलब होता है विचित्र, इसके लिए आप कह सकते हैं bizarre, B I Z A R E. क्या कह सकते हो बच्चों? Bizarre, B I Z A R E, bizarre, विचित्र। ग्रोटेस्क्यू मीन्स विचित्र। फैंटास्टिक तो सबको होता है, फैंटास्टिक शॉट था धोनी का। फेस्टिव सीजन चल रहा है, सब बिक्री बहुत होगी, त्योहारों का मौसम चल रहा है। सही आंसर क्या आएगा? ऑथेंटिसिटी आएगा। सही आंसर क्या आएगा? ऑथेंटिसिटी आएगा। अगला बताइए, रिकैपिचुलेशन। रिकैपिचुलेशन मतलब क्या होता है? रिकैपिचुलेशन मतलब आप बताइए, एक तरह से मैं कहूं रिमेम्बरेंस। रिकैपिचुलेशन के लिए मैं कह रहा हूं रिमेम्बरेंस, आप क्या कह रहे हो बताइए बेटा जल्दी से, है ना। इंट्रोडक्शन, कैप्चर, विड्रॉल। विड्रॉल मतलब तो वापस हट जाना, कैप्चर मतलब कैप्चर कर लेना। हम लोगों ने इंडिया ने चाइना के अंदर कुछ चीजें हथिया ली वापस। इंट्रोडक्शन मतलब उसका परिचय। बचा क्या? बचा क्या बच्चों? यस, रिमेम्बरेंस मतलब रिकॉल करना कि मेरे साथ क्या क्या हुआ, मैंने क्या क्या पढ़ा, क्या क्या सुना, देखा, वो सब मैंने क्या कर लिया बच्चों, वो सब मैंने क्या कर लिया, वो सब मैंने रिकैपिचुलेट कर लिया। यस, वो सब मैंने रिकॉल कर लिया। मजा आ रहा है पढ़ने में? बताओ मजा आ रहा है पढ़ने में, समझ में आ रहा है? आ रहा है तो ठीक है, नहीं तो ठीक है, चलो अपन धन्य हो गए, मतलब अपना आज के आज का दिन सुधर गया, ठीक है। <laughs> ठीक है, चलो कॉम्प्लेसेंट है, कॉम्प्लेसेंट है। स्टूडेंट को कभी भी कॉम्प्लेसेंट नहीं होना चाहिए, स्टूडेंट को कभी भी कॉम्प्लेसेंट नहीं होना चाहिए। बताओ, स्टूडेंट को कभी भी कॉम्प्लेसेंट नहीं होना चाहिए, बताओ जरा। हाँ, कंफ्यूज गलत है, कॉम्प्लेसेंट का मतलब होता है, हाँ कॉम्प्लेसेंट का मतलब क्या है? कॉम्प्लेसेंट का मतलब होता है संतुष्ट, कि एक टेस्ट में अच्छे मार्क्स आ गए तो कॉम्प्लेसेंट मत होइए, सेटिस्फाई मत होइए। कॉम्प्लेसेंट का मतलब होता है सेटिस्फाई, ठीक है। रिकमेंड करना तो सब जानते हैं, एसएसबी वाले हैं। रिकमेंड करना मतलब हाँ आगे बढ़ा देना कि जाओ भाई ये लायक है, इसको रख लीजिए। विटी मतलब होता है बच्चों बुद्धिमान, W I double T Y, witty मतलब क्या? बुद्धिमान, ठीक है। और कंफ्यूज तो सबको पता है। आगे देखिएगा इंटरप्राइजिंग। बच्चों इंटरप्राइजिंग का मतलब क्या होता है? इंटरप्राइजिंग का मतलब होता है कुछ नया करके, कुछ नया करने की इच्छा होना, कुछ नया करने के लायक होना, इंटरप्राइजिंग। आंसर दो, आपके सामने ऑप्शंस हैं। Doing a new experiment, finding out new ways of doing things, taking up a new job, a new venture. बताइए क्या होगा? इंटरप्राइजिंग का मतलब क्या होता है? मैंने बताया कुछ नया करके अपना सामान बेच देने से कोविड नाइन्टीन हो गया तो क्या करें साहब, पहले तो अपन क्लास में बैठते थे, अब हमने नया निकाल लिया तरीका, आप लोगों ने मजबूर कर दिया। कभी जिंदगी में यूट्यूब पे पढ़ाया नहीं था इससे पहले, है ना। तो ये इंटरप्राइजेस ये एक तरह से इंटरप्राइजिंग है, finding out new ways of doing things, काम को करने का नया तरीका ढूंढना। चलो ओप्यूलेंट, ये आया एफ कैट में कल परसों, ये ओप्यूलेंट आया कल परसों। ओप्यूलेंट मतलब होता है वेल्दी, बताओ जरा जल्दी से। ओप्यूलेंट मतलब वेल्दी, ओप्यूलेंट मतलब वेल्दी, रिच। एक और आया था अभी थोड़ी देर पहले अपन ने पढ़ा था प्रॉस्पेरस। हाँ, wealthy, rich, prosperous, affluent, yes. Opulent means क्या हो जाएगा? रिच। क्या हो जाएगा बच्चों? रिच हो जाएगा, ठीक है बच्चों। हार्ड वर्किंग होगा क्या? नहीं। कंफर्टेबल हो गया होगा क्या? नहीं। ऑब्सिक्योर, ऑब्सक्योर मतलब होता है नॉट क्लियर, ऑब्सिक्योर मतलब नॉट क्लियर, एक तरह से हम कहते हैं गुमनाम, ऐसे। ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए आगे, विसरल। अभी आपने सुना होगा विसरल मतलब विसरा रिपोर्ट आ गई, विसरल सुना होगा। विसरल मतलब रिलेट, मैं हिंदी बता रहा हूँ, इंग्लिश बताऊंगा तो डायरेक्ट बोलना पड़ेगा मेरे को। विसरल मतलब शारीरिक, जल्दी से बताइए। विसरल मतलब शारीरिक, आप जल्दी से बताओ, तुम फटाफट बता दो भाई। विसरल मीन शारीरिक, तो आपने बताया क्लाउडी ना, बॉडीली हो सकता है, हेवनली नहीं, इंटेलिजेंट नहीं। विसरल का मीनिंग क्या है बच्चों? बॉडीली। सबने आंसर सेकंड दिया है क्या? सबने आंसर सेकंड दिया है, वाह गुड, शाबाश। मेहनती बच्चे हैं, अच्छे बच्चे हैं और दमदार बच्चे हैं, समझदार बच्चे हैं। डिवोट, डिवोट मतलब एक तरह से होली, पवित्र कह दीजिए, डिवोट पवित्र, डिवोट मीन्स पवित्र। बताओ जरा। सोलेम, लॉयल, डेडिकेटेड। अभी डेडिकेटेड मतलब तो आपको पता है, डेडिकेटेड मतलब समर्पित, लॉयल मतलब ईमानदार, वफादार आप इसको कह सकते हैं। बताओ पीएस और सोलेम में से बताओ 32 का आंसर। पीएस और सोलेम में से बताइए, पीएस और सोलेम में से बताइए बेटा।
हाँ बच्चे पीएस आंसर दे। होली मतलब पीएस। बोले सोलेम मीन्स क्या? सोलेम मतलब होता है सीरियस, गंभीर। S O L E M N, solemn means, solemn means serious या फिर गंभीर। करेक्ट आंसर क्या है? करेक्ट आंसर आपको मिल गया, डिवाउट मतलब पीएस। चलो आगे, प्री डायलेक्शन। प्री डायलेक्शन का मतलब होता है liking. Predilection means liking, L I K I N G, liking, L I K I N G, liking. Predilection means liking. अभी आईपीएल चल रहा है, बात तो नहीं करना चाहिए हालांकि, पर किसी का सीएसके है, किसी का हैदराबाद है, किसी का चेन्नई है, किसी का कोलकाता है। प्री डायलेक्शन मीन्स लाइकिंग। जल्दी से आंसर कीजिए बेटा, है ना। प्री डायलेक्शन मीन्स लाइकिंग, लाइकिंग मतलब होता है पसंद करना, ठीक है, ठीक है ना। तो पसंद करने के लिए आ जाएगा प्रेफरेंस। बच्चों फेवर मतलब पक्ष लेना होता है, तो आप जरूरी नहीं किसी को पसंद करो उसका पक्ष लो। कई बार ऐसा हो जाता है कि हम किसी को पसंद करते पर उसका पक्ष नहीं ले पाते, है ना। तो यहाँ पर प्री डायलेक्शन का मीनिंग होगा प्रेफरेंस। विम भी नहीं होगा। प्रीजुडाइस मतलब तो ये पहले से उसने माइंड बना रखा था, तो वो होगा बच्चों, ठीक है। चलो इफिगी, इफिगी मतलब होता है मूर्ति, इफिगी मीन्स होता है मूर्ति। आगे बच्चों बचा है ये आगे, ये विम, विम का मतलब एक तरह से इमोशन भी हो सकता है, W H I M, whim मतलब इमोशन भी हो सकता है, ठीक है बच्चों। आगे बता इफिगी, इफिगी मतलब क्या? मूर्ति। मूर्ति के लिए क्या आएगा? इमेजरी। इमेजरी मतलब तो होता है पिक्चर। रिफ्लेक्शन मतलब होता है किसी चीज का, पर्टिकुलर चीज का रिफ्लेक्शन। ऑर्गन मतलब अंग, बचा क्या? डमी। तो effigy means what? Yes, effigy का क्या मीनिंग होगा? तो इफिगी का मीनिंग होगा डमी। इफिगी का मीनिंग होगा डमी। चलो प्लेबिसाइट, ये बहुत चला था, अब तो इसकी जरूरत ही नहीं पड़ी। कई सारे नेता कहते थे कश्मीर में प्लेबिसाइट करा लो, प्लेबिसाइट करा लो, प्लेबिसाइट करा लो। प्लेबिसाइट का मतलब होता है जनमत संग्रह। अब वो जनमत संग्रह तो कहते हैं उसको, पर अब ढूंढो जरा। रिनाउंसिएशन मतलब तो होता है गद्दी छोड़ देना, रिजर्वेशन मतलब होता है आरक्षण, रिप्रेजेंटेशन मतलब पुनः उसको प्रस्तुत करना। तो बच गया क्या? प्लेबिसाइट का मीनिंग क्या बच गया? प्लेबिसाइट का क्या मीनिंग बच गया? प्लेबिसाइट का क्या मीनिंग बच गया? हाँ, जो बच गया वो बच गया। प्लेबिसाइट मतलब होता है रेफरेंडम। शाबाश बच्चों, प्लेबिसाइट मतलब हो गया रेफरेंडम, प्लेबिसाइट मीनिंग हो गया रेफरेंडम। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रूगल, फ्रूगल मतलब होता है बच्चों जो पैसे को हिसाब किताब से खर्च करे, जो पैसे को हिसाब किताब से खर्च करे उसको हम फ्रूगल कहते हैं। आंसर दीजिए। प्लेन होगा, सिंपल होगा, माइजरली होगा, इकोनॉमिकल होगा।
प्लेन मतलब भी ए माइजरली मतलब कंजूस होता है ना। फ्रूगल मतलब वो कह रहा है कि जो पैसे को हिसाब किताब से खर्च करे, जो पैसे को हिसाब किताब से खर्च करे उसको हम इकोनॉमिकल कहते हैं। याद रख लेना, फ्रूगल मीन्स इकोनॉमिकल, बार बार एग्जाम में आया है word frugal means economical, frugal means economical. ये रेफरेंडम आप क्यों आ रहा है हिमांशु, तेरा आंसर इतना लेट, अच्छा तेरे यहाँ कवरेज की दिक्कत होगी, ठीक है ठीक, चलो आगे जी। डिमिनिश, डिमिनिश मतलब होता है एक तरह से किसी चीज को छोटा कर देना, है ना। अभी छोटा कर देना तो शॉर्ट करना नहीं, शॉर्ट एंड आंसर हटा दो बस तुम तो। चलो डिमिनिश मतलब किसी चीज को रिड्यूस कर देना एक तरह से, तो सही आंसर रिड्यूस आ गया है शायद, बता ही दिया। वर्सन मतलब मामले को बिगाड़ देना, प्रोहिबिट मतलब मना कर देना, एंट्री को बंद कर देना प्रोहिबिट हो जाता है। सही आंसर क्या है? रिड्यूस करना। सही आंसर क्या है बच्चों? सही आंसर क्या है? रिड्यूस करना, है ना। ये शॉर्ट का मतलब एक तरह से बीच में कट लगा देने से होता है शॉर्ट। चलो pursue, I am pursuing BSc, I am pursuing MSc, तो परस्यूइंग का मीनिंग बताओ। परस्यू मींस कह रहा है रीड केयरफुली, परस्यू मीनिंग कह रहा है, मींस कह रहा है रीड केयरफुली। जल्दी से आंसर दीजिए। रीड, आर्ग्यू, फॉलो, रिड्यूस। अब ये रिड्यूस तो होगा नहीं, फॉलो मतलब किसी को पीछा करना, उनका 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 मतलब एक तरह से उनका आशीर्वाद, फॉलो करना, फॉलोअर्स हम सब महात्मा गांधी के, विवेकानंद जी के। आर्ग्यू मतलब बहस, तो यहाँ तो परस्यू मीन्स क्या होगा आंसर? रीड। शाबाश, आंसर क्या है? रीड है। आंसर क्या है? रीड है। आंसर क्या है? रीड है। ठीक है ठीक है। अब तुम इतने लोग देख रहे हो, तुमसे बोलना पड़ेगा कि लाइक करो वीडियो को, है ना। वाह वाह वाह, धन्य है, धन्य है भाई, धन्य है भाई, धन्य है, है ना। बोलना पड़ेगा कि भैया लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, तब जाके तुम करोगे, भूल जाते हो। हाँ जितेंद्र, तूने मेरी दी हुई शीट बहुत अच्छे से पढ़ रखी है, शाबाश। स्प्यूम, स्प्यूम का मतलब होता है स्मॉल व्हाइट बबल्स, है ना। छोटे जो बबल होते हैं, स्मॉल व्हाइट बबल्स को अपन कहते हैं spume. Spume, small white bubbles को हम क्या कहते हैं? स्मॉल व्हाइट बबल्स को हम क्या कहते हैं? स्प्यूम कहते हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा फोम, फोम मतलब झाग, है ना। लावा तो होगा नहीं, पॉइजन भी नहीं होगा, स्पीड भी नहीं होगा, है ना। ठीक है, तो सही आंसर क्या होगा बच्चों? फोम। सही आंसर क्या होगा? फोम होगा। सही आंसर क्या होगा बच्चों? फोम होगा। अगला देखिए बोर्ड। अब आपने सुना होगा बोर्डिंग एंड लॉजिंग, उस बोर्ड से ही बना है बोर्ड। ये बोर्ड वो वाला पटले वाला बोर्ड नहीं है। बोर्ड का आंसर दीजिए जरा, बोर्ड का आंसर दीजिए बच्चों। स्पीड मतलब थूकना रे, आंसर दीजिए बेटा बोर्ड का। फ़ूड, फर्नीचर, लॉजिंग, फ्रेम, तो लॉजिंग और बोर्डिंग एक साथ आते हैं, तो लॉजिंग मतलब रुकना, ठहरना, और बोर्डिंग मतलब फ़ूड। तो यहाँ पर बोर्ड का मीनिंग क्या है? फ़ूड। फर्नीचर भी नहीं है, फ्रेम भी नहीं है, फर्नीचर भी नहीं है और फ्रेम भी नहीं है ना, बोर्ड मतलब फ़ूड। चलो रिसर्जेंस कह रहा है बच्चों, रिसर्जेंस। रिसर्जेंस का मतलब होता है कि to start after interruption, to start after interruption, interruption के बाद किसी चीज को अगर हम स्टार्ट करें, to start after interruption, interruption के बाद किसी चीज को स्टार्ट करें तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम रिसर्जेंस कहते हैं। तो रीलोकेशन मतलब तो लोकेशन चेंज कर लेना, रिप्ली है ना, रिप्लीशन भी नहीं होगा, रिन्यूअल और रिलक्टेंस। रिलक्टेंस का मतलब होता है किसी पर्टिकुलर काम को करने में आप लेजीनेस शो करते हो, रिलक्टेंस, ठीक है। फिर आप पढ़ लूँगा, दौड़ने में मैं रिलक्टेंट हूं, तो रिलक्टेंस मतलब समझ में आ ही गया आपको, यहां पर सही है। रिसर्जेंस, रिसर्जेंस का मीनिंग क्या है बच्चों? रिसर्जेंस का मीनिंग है to start after interruption, interruption मतलब रुकावट के बाद किसी चीज को शुरुआत करना वापस से, तो उसको आप कहोगे रिन्यूअल। क्या कहोगे? रिन्यूअल कहोगे, ठीक है बच्चों। 41 वर्ड्स हो गए हमारे। चलो डैम्प मतलब स्लाइटली गीला, इंग्लिश बोलता तो ऑप्शन मिल जाता। डैम्प मतलब स्लाइटली गीला, आंसर दो बेटा जल्दी से। हम्म, डैम्प मतलब स्लाइटली गीला, आंसर दीजिए बेटा फटाफट। हम्म, कॉम्प्लिकेटेड मतलब तो कॉम्प्लिकेटेड है, बड़ा कॉम्प्लिकेशन है। वेट सही है, क्लियर भी याद है और लाइट भी याद है, यहाँ अलग से बताने की जरूरत नहीं। डैम्प मतलब वेट है ना। चलो इंजीनियस, ये इंजीनियस मतलब होता है बच्चों ऑनेस्ट, फ्रैंक। चलो बताओ आंसर, ये बार बार आ गया है और इसका जो ऑप्शन है ना वो भी एग्जाम है। ऑनेस्ट, ऑनेस्ट भी कह सकते हैं इसको, फ्रैंक भी कह सकते हैं, ऑनेस्ट भी कह सकते हैं, फ्रैंक भी कह सकते हैं। इंजीनियस, आंसर दो बेटा। इंजीनियस, ऑनेस्ट भी कह सकते हैं, फ्रैंक भी कह सकते हैं। इंजीनियस का आंसर क्या होगा? हाँ हाँ, ओपन हार्टेड पर्सन है, यस। तो ये इंजीनियस का मतलब होता है कैंडिड, शाबाश। कैंडिड मतलब ऑनेस्ट, फ्रैंक, ओपन हार्ट, ये बंदा इस तरह का है, ठीक है। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहे हैं? बोर तो नहीं हो रहे? नहीं हो रहे, हो रहे हो तो बता दो, चलने दे कि रोक दें? चलो अगला है बच्चों इंसेन, इंसेन है ना, insane, I N S A N insane, निष्कपट क्या है रे? <laughs> अच्छा निष्कपट उसका बता, इंजीनियर्स का, ठीक है। चलो आगे बताओ बच्चों। ये कह रहा है इंसेन, इंसेन का मतलब होता है mentally ill, mentally ill that can not be, है ना, not able to live in a society, not able to live in a society, that is insane. Insane का आंसर दो बेटा। इंसेन का आंसर हो जाएगा मेड। मेड मतलब पागल। देखो फनी तो होगा नहीं, फुलिश मतलब मूर्ख, पर ये तो मेंटली इल है। कवर्डाइज मतलब डरपोक, तो इंसेन के लिए क्या आ जाएगा? मेड। आगे बच्चों पोडियम, ये कल परसों वन वर्ड में भी आया था पोडियम, जहां से नेताजी खड़े होकर भाषण देते हैं, जहां से टीचर खड़े होकर आपको पढ़ाते हैं, दैट इज पोडियम। पोडियम के लिए एरिना, एरिना मतलब तो कुश्ती का मैदान हो गया बच्चों। ट्राइपॉड आपको पता ही है, बड़ा वेबकैम के लिए अपने मोबाइल के लिए यूज करते हो, स्टैंड भी मोबाइल के लिए यूज करते हो। पोडियम मतलब हो जाएगा dais, D A I S, dais. बोल सकते हैं, सैनिक भी बोल सकते हैं, क्या दिक्कत है बोलने में, जो अपना मन हो सब बोल सकते हैं। अगला चेरिज्मा, चेरिज्मा, चेरिज्मा मतलब होता है बच्चों स्ट्रांग अट्रैक्शन या स्ट्रांग पर्सनालिटी, आप उसको कह सकते हैं चेरिज्मा। चेरिज्मा के लिए बताइए, चेरिज्मा के लिए बताइए, character, charm, fame, power. Power तो आएगा नहीं, स्ट्रांग अट्रैक्शन है। स्ट्रांग अट्रैक्शन के लिए क्या दिया आंसर बच्चों ने? यस, स्ट्रांग अट्रैक्शन के लिए बच्चों ने आंसर दिया है सर चार्म। चार्म सही। कैरेक्टर मतलब कैरेक्टर है, फेम मतलब, फेम मतलब अपना नेम और फेम होता है ना, फेम मतलब प्रसिद्धि है ना, फेम मीन्स, फेम मीन्स प्रसिद्धि बच्चों, पावर मतलब ताकत, कैरेक्टर मतलब आपका कैरेक्टर नॉर्मली, तो चार्म यहां पर सही आंसर है। चेरिज्मा मतलब चार्म, ठीक है, charisma means charm. Very good बच्चों। बमशियस, बमशियस मतलब होता है बच्चों अभिमानी। बमशियस मतलब होता है अभिमानी, जो बहुत ज्यादा अपने आप पे घमंड करता है, गर्व करता है, उसको अभिमानी कहते हैं। अभिमानी बोलो जरा जल्दी से बच्चों, बमशियस मतलब अभिमानी। बताओ, अनकाउथ होगा, कंसाइटेड होगा, रूड होगा, श्रूड होगा। ये रूड मतलब भी रूखा होता है और अनकाउथ, ये अनकाउथ भी परीक्षाओं में बहुत बार पूछा गया बच्चों, अनकाउथ का मतलब भी रूखा होता है। बताओ श्रूड होगा, श्रूड अभी बताया था मैंने, कौवे जैसा धूर्त जिसको हम कहते हैं। यहाँ पर आंसर आ जाए कंसाइटेड। कंसाइटेड मतलब अभिमानी, कंसाइटेड मीन्स अभिमानी, कंसाइटेड मीन्स अभिमानी, ठीक है ना, कंसाइटेड मीन्स अभिमानी, ठीक है। चलो 47 हो गया हमारा। 47 के बाद आप आ जाइए 48 पर। 47 के बाद आ जाइए बच्चों 48 पर, ऑस्ट्रेसाइज। ऑस्ट्रेसाइज का मतलब होता है बच्चों, ऑस्ट्रेसाइज कर देना मतलब दूर कर देना। बताओ क्या होगा? ऑस्ट्रेसाइज कर देना मतलब दूर कर देना। दूर कर देने के लिए क्या आएगा बच्चों? ऑस्ट्रेसाइज मतलब दूर कर देना। बताओ दूर करने के लिए क्या आएगा?
देखो यहाँ पर बच्चों इवेक्यूएट है। ये इवेक्यूएशन क्या होता है, जैसे कि अभी जब कोरोना शुरू शुरू में चला था तो हमारे हमारे कंट्री के बहुत सारे लोग दूसरी कंट्रीज में फंसे हुए, तो हमने उनको इवेक्यूएट किया। फिर उसके बाद हमने ऑपरेशन भी चलाया और तमाम देशों से अपने दोस्तों को लेकर के आए, इवेक्यूएट करके आए, है ना। एक्सकेवेट का मतलब होता है बच्चों, एक्सकेवेट का मतलब होता है, मैं देख लूं जरा थोड़ा सा, एक्सकेवेट का मीनिंग होता है बच्चों making a hole. Excavate means होता है मेकिंग ए होल। और ये एक्स्ट्राडाइट का मतलब होता है जो क्रिमिनल है, जिस देश का है, जिस देश में उसने क्राइम किया है, उस देश को वापस दे देना, उसको हम कहते हैं एक्स्ट्राडाइट। तीनों वर्ड याद रख लेना। इवेक्यूएट मतलब निकाल के लाना, एक्सकेवेट मतलब टू मेक ए होल, तो यहाँ पर उसको दूर कर देने के लिए क्या जाएगा, एक्सपेल। ये एक्स्ट्राडाइट आपको पता चली गया है, अपराधी को वापस दे देना। चलो बेन है, बहुत सिंपल वर्ड है बच्चों। बेन मतलब एक तरह से बेन लगा देना, रोक लगा देना, बेन लगा देना, रोक लगा देना, बेन लगा देना, रोक लगा देना। तो चैलेंज तो आएगा नहीं, चैलेंज देना मतलब तो प्रतिद्वंदी बनाना उसको, डेंजर मतलब खतरा, थ्रेट मतलब भी खतरा। तो बेन मतलब होता है कर्स, श्राप, जा चाइना तेरे सामान हमारे हिंदुस्तान में नहीं बिकेंगे। तो क्या कर दिया, क्या कर दिया, बेन कर दिया। यस, कर्स यहां पर सही आंसर है। यहां पर सही आंसर जो है वो कर्स है। यहां पर सही आंसर जो है वो कर्स है। और आज का लास्ट वर्ड है बच्चों फेलिसिटेटेड, कि जब आप लोग फौजी बन जाओगे, जब आप लोग फौज में सेलेक्ट हो जाओगे, तो आप लोग जब फौज में सेलेक्ट हो जाओगे तो आपके पेरेंट्स को हम फेलिसिटेट करेंगे, आपके पेरेंट्स को हम फेलिसिटेट करेंगे, उनका स्वागत करेंगे, सम्मान करेंगे। बताओ क्या करेंगे उनका? फेल सकते हैं। आप लोग अच्छे से मेहनत कीजिए। लास्ट में जाते जाते बफर हो रहा है, कोई बात नहीं। थैंक यू, जय हिंद।